नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आपका Study Lovers Family में। और आज से हम Teaching Aptitude की एक नई सीरीज प्रैक्टिस सेट शुरू कर रहे हैं। तो आज ये पहला प्रैक्टिस सेट है आपके लिए। Lt Lecturer, TGT, PGT सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होने वाले हैं, जहां पर भी Teaching Aptitude पूछा जाता है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान है। अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान क्या होता है? तो किसी भी अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान छात्रों का विश्वास होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अच्छा अध्यापक वो है जो, अच्छा अध्यापक कौन होगा? जो अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो, उसे ही अच्छा अध्यापक कह सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार से, शिक्षा और के शिक्षा के प्रचार प्रसार से क्या होगा? लोकतंत्र मजबूत होता है, बिल्कुल होता है। अगर लोग शिक्षित होंगे तो उनके अंधविश्वास, जो अंधविश्वास होते हैं, जो भी बहुत सारे ट्रेडिशनल अप्रोचेस होती हैं जो कि सोसाइटी फॉलो करती आती है अंधविश्वास के कारण, तो उनमें कमी आएगी, बिल्कुल आएगी। आर्थिक विकास की दर भी बढ़ेगी। तो ये सभी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आप स्कूल के बाहर अपने किसी छात्र से किस प्रकार से व्यवहार करेंगे? तो स्कूल के बाहर अगर कोई छात्र मिले तो उससे आप बहुत गंभीर होकर व्यवहार करेंगे। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, शिक्षण क्या है? शिक्षण क्या है? तो यहाँ पर देखिए, अगर मुख्य रूप से पूछा जाए, क्योंकि आ, मैंने थ्योरी का सेक्शन भी लिया था एक, तो शिक्षण कला एवं विज्ञान दोनों है। शिक्षण कला एवं विज्ञान दोनों है, लेकिन यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शन ऐसे मिलेंगे। शिक्षण एक कौशल है, एक कला है, एक क्रिया मात्र है, एक तपस्या है। तो अगर ऐसे में आप शिक्षण एक कला भी कर सकते हैं, अगर आपने पढ़ा है शिक्षण कला एवं विज्ञान दोनों है, लेकिन ज़्यादा अप्रोप्रिएट जो आंसर होना चाहिए वो क्या होना चाहिए? एक स्किल है। टीचिंग क्या है? एक स्किल है। शिक्षण एक कौशल है और इसी कौशल के द्वारा शिक्षण कार्य किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, शिक्षा तभी सार्थक होगी जब, देखिए अब यहाँ पर देखिए शिक्षा कब सार्थक होगी? जब शिक्षा क्या होगी? चाइल्ड सेंटर्ड होगी, यानी छात्र केंद्रित अगर शिक्षा होगी। और छात्र केंद्रित जब भी आए तो मैंने कहा है कि बच्चे की रुचि, योग्यता और क्षमता के अनुसार शिक्षा को ही छात्र केंद्रित शिक्षा कहा जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगर देखिए, शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व किसका है? तो शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व किसका होगा? शिक्षकों का होगा, केवल प्रधानाचार्य का नहीं होगा, सभी शिक्षकों का होगा। सरकार का मतलब शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व शिक्षकों का ही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारे पास है, शिक्षक की योग्यता एवं आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन करते हैं। हाँ, तो किसी भी शिक्षक की जो योग्यता है और उसका जो आचरण है उसका सबसे अच्छा मूल्यांकन उनके शिष्यों के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए?
तो शिक्षा का उद्देश्य बालकों का सर्वांगीण विकास होना चाहिए। तो ये आप पढ़ते आए हैं कि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है, बालकों का सर्वांगीण विकास। और सर्वांगीण जब आ जाए तो सभी तरह का विकास, यानी आपका शारीरिक विकास भी आ जाएगा इसमें, मानसिक विकास भी आ जाएगा, बौद्धिक विकास भी आ जाएगा। तो जितने भी तरह के विकास होंगे वो सभी प्रकार के विकास सर्वांगीण विकास है। पाठ्यक्रम निर्माण में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान में रखना चाहिए? शिक्षा के उद्देश्यों को ध्यान में रखना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। छात्रों की आवश्यकताओं, रुचियों और योग्यताओं को, बिल्कुल चाइल्ड सेंटर में यही होता है। तो ए और बी दोनों इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, एक प्रधानाचार्य को होना चाहिए, एक प्रधानाचार्य को होना चाहिए, क्या होना चाहिए? छात्रों के लिए प्रेरणादायक होना चाहिए, अध्यापकों के लिए समानता का भाव रखने वाला भी होना चाहिए और एक कुशल प्रबंधक होना चाहिए, यानी अच्छा एक तरह से मैनेजमेंट करने वाला होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद्धति होनी चाहिए। आपके अनुसार तो शिक्षण की योजना पद्धति हमेशा क्या होनी चाहिए? बालक केंद्रित होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। एक अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण है, तो किसी भी अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण क्या होगा? वो क्या होगा? अध्यापक, देखो अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण क्या होगा? देखो अध्यापक नहीं होना चाहिए, ये अध्यापन, अध्यापन यानी पढ़ाने के प्रति पूर्ण समर्पण होना चाहिए, अध्यापन के प्रति पूर्ण समर्पण होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है, लेकिन ये गलत छपा है, अध्यापक के प्रति नहीं बल्कि ये अध्यापन के प्रति होना चाहिए। अध्यापन के प्रति या शिक्षण के प्रति पूर्ण समर्पण एक अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण होता है। अगला देखिए, अध्यापक मुख्य रूप से किसके प्रति जवाबदेह होता है? तो अध्यापक किसके, समाज के प्रति होगा और छात्रों के प्रति, क्योंकि जिन छात्रों को वो विकसित करेगा वही कल के जाके एक अच्छे समाज का निर्माण करेंगे। तो समाज के प्रति उत्तरदायित्व है और छात्रों के प्रति उत्तरदायित्व है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला हमारे पास है, ग्रामीण आंचलों में बच्चों के स्कूल से भागने तथा पढ़ाई छोड़ने का कारण क्या है? तो पढ़ाई छोड़ने का कारण क्या है यहाँ पर? तो देखिए अगर हम यहाँ पर देखें स्कूल का नीरस वातावरण हो सकता है, अगर स्कूल का नीरस वातावरण है तो ये भी कारण हो सकता है। छात्रों की बाल श्रमिक बनने की लालसा, ये भी हो सकता है कि छात्रों में लालच आ जाए कि अगर मैं देखो स्कूल जाएंगे, अगर पढ़ाई करेंगे तो एजुकेशन एक ऐसा वेपन है जो आपको जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट चाहता है, यानी लॉन्ग टाइम तक आपको पढ़ाई करनी होती है तब जाकर आपको उसका कुछ एक तरह से फल मिलता है, यानी बहुत लंबी मेहनत के बाद। तो अगर बच्चे के मन में ये आ गया कि उसे पैसा कमाना है तो श्रमिक बनने की लालसा के कारण भी वो स्कूल छोड़ सकता है, क्योंकि उसे पता है कि एजुकेशन में उसे बहुत लंबा टाइम लगेगा पैसा कमाने के लिए। लेकिन अगर वो अभी से कुछ काम करेगा तो आसानी से जल्दी कमा सकता है। तो इस वजह से भी बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं। छात्रों का अध्यापक से डरना, हाँ बहुत बार ऐसा भी होता है कि किसी अध्यापक से छात्र डर के कारण विद्यालय ही छोड़ देते हैं। हालांकि ये वाला अब काफ़ी कम हो गया है मेरे हिसाब से। तो इसका सही आंसर ये सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
अगला देखिए, अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। तो अध्यापक की कार्य क्षमता को कब बढ़ाया जा सकता है? अध्यापक के कार्यों की सराहना करके उसके कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए, शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है। शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है। देखिए महिलाओं के लिए है, पिछड़ों के लिए भी है, बिल्कुल शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत बालकों के लिए, बालकों के लिए भी है, तो सभी के लिए होना चाहिए। तो ये वाला ऑप्शन जो है, अगर यहाँ पर उपरोक्त सभी है तो ये सभी के लिए होना चाहिए, महिलाओं पिछड़ों के लिए है ये, बालकों के लिए भी एक तरह से शक्ति एवं सत्ता का स्रोत। तो बालकों के लिए इसलिए हटा सकते हैं यहाँ पर क्योंकि बालकों को सत्ता से ज़्यादा मतलब नहीं रहता है और ना ही शक्ति से। तो ठीक है, महिलाओं और पिछड़ों के लिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। भारत में शिक्षित शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण क्या है? तो सही आंसर इसका हो जाएगा उद्देश्यहीन शिक्षा जो है शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए क्योंकि शिक्षा व्यक्ति को स्वावलंबी बनाती है, व्यक्ति को विद्वान बनाती है, व्यक्ति को अर्थोपार्जन योग्य बनाती है। अर्थोपार्जन योग्य का मतलब कुछ धन कमाने के योग्य बनाती है। तो आपके सभी सही आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया है? सबसे उत्तम कक्षा नेतृत्व कौन सा होगा? लोकतांत्रिक होगा, जहां बालक की रुचि, आवश्यकता, योग्यता के अनुसार शिक्षण कार्य करवाया जाएगा। अभिभावक मुलाकात दिवस की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है। अभिभावक यानी जो पेरेंट टीचर एसोसिएशन की मीटिंग्स वगैरह होती हैं स्कूलों में, तो प्राइमरी कक्षाओं में सबसे ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला हमारे पास क्वेश्चन है, ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान का लक्ष्य होना चाहिए। क्या होना चाहिए? प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार, नगरीय सुख सुविधाओं का विस्तार, उच्च शिक्षा का प्रसार। तो जो उत्थान का लक्ष्य होना चाहिए ये सभी ही होने चाहिए। नगरीय सुख सुविधाओं का विस्तार भी ग्रामीण क्षेत्रों में ज़रूर होना चाहिए और उच्च शिक्षा का प्रसार भी होना चाहिए, प्राइमरी और, और प्रौढ़ शिक्षा का भी प्रसार होना चाहिए। प्रधानाचार्य अपने अध्यापकों से आशा करता है, क्या आशा करता है? समर्पण एवं निष्ठा की, आज्ञा पालन भाव की, योग्यता एवं ज्ञान की। तो आंसर हो जाएगा ये सभी की आशा करता है। अभिभावक अपने बालकों के लिए अध्यापकों से आशा करते हैं, क्या आशा करते हैं? निष्पक्ष व्यवहार की आशा करते हैं, सहानुभूति एवं प्रेम की। तो ए और बी दोनों सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, यदि आपको किसी गंभीर विषय पर भाषण देने के लिए कहा जाए तो आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे? सहर्ष आपको तैयार हो जाएंगे। तो कभी भी अगर Teaching Aptitude का आंसर आपको करना है तो एक तो पॉजिटिव रहना है, आंसर देते टाइम पॉजिटिव रहना है, खुद को एज अ टीचर समझना है और एज अ टीचर अगर आप क्वेश्चन का आंसर दोगे तो ज़्यादा क्वेश्चन आपके सही होंगे। आज के वैज्ञानिक युग में छात्रों को आध्यात्मिकता का ज्ञान देना क्या है? पिछड़ापन है, आवश्यक है, अनावश्यक है? तो बिल्कुल आवश्यक है। आध्यात्मिकता का ज्ञान देना आवश्यक है। अगला देखिए, विद्यालय के सभी कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए क्योंकि इससे क्या होगा, सीखने का अवसर मिलता है, व्यक्तित्व का विकास होता है, आत्मविश्वास के विकास में सहायता मिलती है। ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए अध्यापक का सर्वप्रथम गुण होना चाहिए। तो हाँ, अभिव्यक्ति यानी जो आपका एक्सप्रेशन है वो बहुत प्रभावी होना चाहिए कि बच्चे उससे प्रभावित हो जाएं, तो इसी को कहते हैं प्रभावी अभिव्यक्ति। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य होता है। तो खेलों के आयोजन का उद्देश्य भी क्या होता है, बालकों का सर्वांगीण विकास करना होता है। ऑप्शन नंबर डी। अगर देखिए, एक छात्र की दृष्टि से विद्यालय में छात्र संघ संगठन के बारे में आपकी धारणा है। छात्र संघ संगठन से क्या होगा, इनसे कोई लाभ नहीं है, इनसे लाभ होता है। विद्यालय में दादागिरी फैलती है, जरूरी नहीं है। शिक्षकों के अन्यायों के विरुद्ध लड़ने का एक साधन है, तो हो सकता है, लेकिन ये भी उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है, तो यहीं से अच्छे नेता निकल के आगे देश में बड़े नेता भी बन सकते हैं। शिशुओं के लिए शिशुशाला आवश्यक है, खेल के अवसर प्रदान करना, शिशुशाला में खेल के अवसर प्रदान करना आवश्यक है। एक अच्छी पाठ्यपुस्तक वह है जो अन्य विशेषताओं के अतिरिक्त अनिवार्य रूप से सम्मिलित करती है, यानी अनिवार्य रूप से शिक्षकों को निर्देश अनिवार्य रूप से सम्मिलित करती है कि शिक्षकों को किस तरह से अपना शिक्षण कार्य करवाना चाहिए। तो अधिकतर आप देखते होंगे जो आपकी N C E R T books होती हैं उसमें शिक्षकों के लिए अलग से निर्देश दिए होते हैं, तो शिक्षकों के लिए निर्देश। वर्तमान समय में प्राइमरी शिक्षा की दुर्दशा का मुख्य कारण क्या है? तो मुख्य कारण क्या है, एकाकी परिवार, छात्र का दूरदर्शन में अत्यधिक समय, गाइड पुस्तकों, शिक्षक छात्र का विषम अनुपात, क्योंकि अमूमन देखा जाता है जैसे अब प्राइमरी एजुकेशन, प्राइमरी अगर अपने उत्तराखंड की बात ही की जाए तो प्राइमरी जो स्कूल्स हैं वहाँ पर ऐसी ऐसी स्थिति हैं, पांच क्लासेज होती हैं, वन टू फाइव जो है पांच क्लासेज हैं, लेकिन वो एक ही टीचर संभाल रहा है। तो प्राइमरी स्कूलों की जो दुर्दशा का मुख्य कारण है शिक्षक छात्र का विषम अनुपात है। मान लो अगर पचास बच्चों पे केवल एक टीचर है तो ये बहुत विषम अनुपात है, एक टीचर पचास बच्चों को कैसे पढ़ा सकता है, और वो भी अलग अलग कक्षा के। सभी बच्चों की एक समस्या है तो आप उनकी समस्या का समाधान करते हैं, कैसे करते हैं, एक एक करके। अगर सभी बच्चों की है तो हम क्या करेंगे, सामूहिक ढंग से समस्या का समाधान करेंगे। जो आपकी सही आलोचना करता है तो उसके साथ आपका व्यवहार अपेक्षित होगा, तो उसके साथ आपका व्यवहार जो आपकी सही आलोचना करता है तो उसके साथ हम क्या करेंगे, एक मित्र के रूप में व्यवहार करेंगे। जो हमें हमारी कमियां बता रहा है वो हमारा सबसे अच्छा मित्र भी होगा। एक प्रभावी अध्यापक के लिए आवश्यक नहीं मानते हैं, केवल दंड देने वाला हो ऐसा आवश्यक नहीं है, बाकी आवश्यक है वह विषय को रोचक बनाता हो, सृजनशील हो, सृजनशील मतलब क्रिएटिव हो, तो काफ़ी क्रिएटिव हो ये भी अच्छी बात है, और वह उत्तम उत्तम वक्ता हो, वक्ता होना चाहिए, ये गलत छपा है, वह उत्तम वक्ता हो। अगला देखिए, प्रभावी संप्रेषण हो सकता है। प्रभावी संप्रेषण का मतलब है कि मेरी बात आप तक पहुंचे, आप उसे ठीक से समझ पाओ, तो वही आपका प्रभावी संप्रेषण है। तो श्रोता के स्तर को जानकर कि आपका स्तर क्या है, वो स्तर को जानकर अगर संप्रेषण हो रहा है तो उसे प्रभावी संप्रेषण कहेंगे। अगला देखिए, नैतिक शिक्षा का उत्तरदायित्व तो होना चाहिए। नैतिक शिक्षा, हाँ, विद्यालय के ऊपर जो है नैतिक शिक्षा का भी उत्तरदायित्व तो होना चाहिए। अगला देखते हैं, छोटे बच्चों को की शिक्षा देना जरूरी है, परंतु उनके ऊपर किस प्रकार का बोझ अपेक्षित नहीं है। देखो, लिखने का बोझ, पढ़ने का बोझ, गृह कार्य का बोझ अपेक्षित नहीं है। छोटे बच्चों की बात की जा रही है तो गृह कार्य का बोझ अपेक्षित नहीं है। अगर देखिए, जब आपके छात्र उन्नति करते हैं तो आप महसूस करते हैं। देखिए, बिल्कुल सही बात है कि किसी भी शिक्षक को आत्मसंतोष की भावना का महसूस होता है जब उसके छात्र उन्नति करते हैं। तो कोई भी छात्र जो है अगर उन्नति करते हैं तो आपको आत्मसंतोष की भावना महसूस होती है। Option number A correct answer होना चाहिए। शिक्षा के माध्यम से कल्याण होता है। शिक्षा के माध्यम से किसका कल्याण होता है? समाज के सभी वर्गों का शिक्षा के द्वारा ही कल्याण होता है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक अध्यापक के रूप में आप प्राथमिकता देंगे, किसको देंगे? तो अध्यापक के रूप में आपको प्राथमिकता हमेशा देनी है वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं विचार को। वैज्ञानिक दृष्टिकोण और विचार को एक तरह से महत्व देना है। आपके अध्यापन करते समय यदि कोई छात्र आपकी यदि कोई छात्र आपकी त्रुटियों की ओर संकेत करती है या करता है तो आप क्या करेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, छात्र को कक्षा के बाद मिलने को कहेंगे? नहीं। छात्रों को चुप रहने के लिए, बल्कि क्या करना है, अपनी गलती को स्वीकार कर लेंगे। और आप यहाँ तक कि अगर आपको आप अपनी गलती को स्वीकार करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे और उस गलती को ठीक भी करेंगे। और अगर आपको कभी कक्षा में कुछ पूछा गया और आपको उसका जवाब नहीं पता है तो आप ये भी स्वीकार करेंगे कि मुझसे इसका उत्तर नहीं आता है, मैं आपको पढ़कर बताऊंगी या फिर सर्च करके बताएंगे। तो ये आपका सही आंसर हो जाता है। आपको मालूम हुआ है कि आपके प्रधानाचार्य संस्था में कुछ गलत कार्य कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे? उच्चाधिकारियों से शिकायत करेंगे? एकदम से शिकायत करना नहीं, उन्हें समझाने का प्रयास करेंगे। तो उन्हें समझाने का प्रयास करेंगे, तब भी नहीं मानते हैं, तब वो लास्ट ऑप्शन आपका है कि उच्च अधिकारियों से शिकायत करेंगे। प्रौढ़ शिक्षा किन व्यक्तियों के अधिकार में होनी चाहिए? प्रौढ़ शिक्षा जो है सरकार के हाथ में, शिक्षित व्यक्तियों, गैर सरकारी समितियों के हाथ में होनी चाहिए प्रौढ़ शिक्षा। अगला देखिए, यदि कोई अभिभावक आपसे मिलने कभी नहीं आता है तो आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे? बालक को दंड देना प्रारंभ कर देंगे? नहीं। बालक पर ध्यान नहीं देंगे, गलत बात है। उनसे स्वयं मिलने जाएंगे? नहीं। अभिभावक को लिखेंगे, एक लेटर भेजेंगे कि आपको आना ज़रूरी है। शिक्षकों के बीच संघर्ष का सबसे दूषित परिणाम होता है। देखो, शिक्षक के बीच, शिक्षकों का अगर आपसी संघर्ष है तो इससे छात्रों का व्यवहार भी बिगड़ जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगर देखिए, छात्रों में अनुशासन बनाए रखने के लिए एक शिक्षक की कौन सी भूमिका सराहनीय है? तो छात्रों में अनुशासन बनाए रखने के लिए शिक्षक की कक्षा प्रबंधन की क्षमता, यानी शिक्षक जो है क्लास मैनेजमेंट कैसे करता है, वो भूमिका सराहनीय है अनुशासन बनाए रखने के लिए। अगला देखिए, अगला हमारे पास क्वेश्चन है, किस विद्वान ने यह कहा था कि शिशु का मस्तिष्क कोरी स्लेट होता है? तो ये कथन है आपका प्लेटो का। प्लेटो ने कहा है कि शिशु का मस्तिष्क जो है कोरी स्लेट होता है और वहाँ पर आप कुछ भी एक तरह से लिख सकते हैं, यानी जो आप उसको शिशु शैशव अवस्था में जो ज्ञान दोगे वो उसके मस्तिष्क में छप जाएगा एक तरह से, और वो उसे हमेशा के लिए स्थायी रूप से याद रहता है। तो इसलिए कहा है कि शिक्षक शिशु का मस्तिष्क जो है कोरी स्लेट होता है। अगर देखिए, किस विद्वान ने सीखने के पांच चरण बताए थे? सीखने के पांच चरण बताए हैं हर्बर्ट ने। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अनुशासन भंग करने वाले छात्र को दिया गया दंड ऐसा होना चाहिए कि, कैसा होना चाहिए? दंड पाने वाला छात्र अपने को सुधार ले, इस तरह का दंड होना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। किंडरगार्टन स्कूल सबसे पहले किस देश में खोले गए थे? तो किंडरगार्टन स्कूल जो है सबसे पहले जर्मनी में खोले गए थे। किंडरगार्टन स्कूल क्या छोटे बच्चों के स्कूल, जहाँ पर एक तरह से प्ले स्कूल कह सकते हैं आप इनको। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। सबसे पहले जर्मनी में खोले गए थे ये। भाषा सीखने का प्रभावी उपाय है, तो भाषा आप कोई भी भाषा तभी ठीक से सीख सकते हैं जब आप उस भाषा में वार्तालाप करते हैं, यानी बातचीत करते हैं। छात्रों के चरित्र निर्माण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? छात्रों के चरित्र निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण जो भूमिका होती है वो होती है स्वयं अध्यापक के आदर्श चरित्र की। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शिक्षण विधियों में से कौन सी विधि वास्तविक अनुभवों को प्रदान करने के दृष्टिकोण से उत्तम है? तो वास्तविक विधि कौन सी होगी? बिल्कुल भ्रमण विधि होगी कि आप उस स्थान पर जाकर भ्रमण करते हैं तो वो वहाँ का जो ज्ञान है, जो नॉलेज है, वो ज़्यादा स्थायी हो जाएगा। तो ये इम्पोर्टेंट है। भ्रमण विधि प्रत्यक्ष अनुभवों के लिए भ्रमण विधि उपयोग की जाती है। इसके अलावा प्रोजेक्ट मेथड भी अच्छी विधि है। प्रोजेक्ट मेथड के जनक जो हैं किलपैट्रिक है। किलपैट्रिक नाम ध्यान रखना है, ये जॉन डीवी के शिष्य थे, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। और इसके अलावा भाषण विधि उतनी प्रभावी नहीं होती है, पाठ्यपुस्तक विधि भी उतनी प्रभावी नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भ्रमण विधि। तो ये हमने कुछ प्रैक्टिस सेट से एमसीक्यूज डिस्कस किए और आगे ये सीरीज़ आपको कंटिन्यू मिलने वाली है। अगर आपको लगता है कि यह सीरीज़ ठीक है, हेल्पफुल है, तो कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि इस सीरीज़ को आगे कंटिन्यू जारी रखें हम। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन, मैं चाहता हूँ कि कम से कम 500 प्लस एमसीक्यू हम डिस्कस करें इस सीरीज़ में। तो अगर आपको लगता है कि ये सीरीज़ जारी रहे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।